आज हम बनाएंगे कम तेल में बनावा सूजी का एकदम हेल्दी और टेस्टी नास्ते की रेसिपी जिसे खाने से पेट तो भरता है यह साथ में इसका टेस्ट इतना लाजवाब है कि आपको इसे बार-बार बनाने का मन करेगा बच्चों को तो यह बहुत पसंद आता है हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरी मल्टी मसाला कोकिंग में वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और बैल आइकन के बटन को प्रैस रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल न दालेंगे तो दही आप यहां पर भठेंड़ Thomas है से और आधा नमक ये जीवेल मसाले काली मितल आप सर्एबं का गोर्ड़ को ओप॥ा कि बनाकर त्यार करेंगे और यह इतना टेस्टी लगता है खाने में कि आपको खुदी यकीन नहीं होगा कि आपने इसमें मसाले भी कुछ जादर नहीं डाले तब भी इसका तेस्ट इतना ला जवाब है तो यह देखिए हमने इसका खुब पढ़िया से गोल बना लिया है तो मै आप यहां पर वेजटेबल जित्व भी आपको पसंद हो सबजे आपकर सकते हैं तो सबजियों को सूजी में खुब बड़ी ऐसे मिला लेंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा मिक्स है वो काफी गाड़ा सा हो गया है क्योंकि सूजी पानी बहुत जादा एब्सॉप कर द गोल की इस देखके आप यहां पर इसको पांच से दस मिनट के लिए रख दीजिए तो हमने इतना इसको गाड़ा रखना है और उसके बास जरूवत पड़ेगी तो हम इसमें पानी आड़ करेंगी तो मैं पर पांच मिनट के लिए इसको रख देती हूं उसके बाद चेक कर लेते हैं पांच मिनट हो गए हैं तो हमें इस तरह का मिक्चर चाहिए नाहीं तो जादा पतला तो इस तरह की कंसेस्टेंसी होने चाहिए यह बिल्कुल परफेक्ट है तो अब हम यहां पर इसमें थोड़ा सा डाल देंगे इनो तो मैं आदा चमच के करीबें इनो डाल इसके भी आप नास्ता बना कर दियार कर सकते हैं इनो डालने से क्या होगा नास्ता थोड़ा इस बनेगा बस टेस्ट में कोई फरक नहीं पड़ेगा तेस्ट सेम रहेगा तो अब हम यह आप अपर तवा रखा गैस की प्लैम को लो रखा तो हम यहां पर दो चमच देल डाल यहां पर और किया करेंगे अच्छ चूहत जब राग्स के सकत्कों चल्सकों हो च्छानल इसको भी वहां तो पक्ते वह पिए यह बीड़ वहुआ से लेगे मैं ने आपर इसको बढ़िया से गोल सेब दे दिये हैं तो आप हम इसको ठोड़ा सा ड्राय होने तक इसको और पका लेंगे जब यह उपर से ड्राय होने लगेगा तब हम इसको दूसरे साइड से पकाएंगे तो यह देखिए अच्छे से ड्राय हो गया है और इसका कलर भी गाल शींच में और च्पशी से चूट तो ऑब बाएंच थैगा जाकी एक चमच रिपाइंट ओए इस से लगा दोँगी और यहां पर is वाँ आप उसको सब्सक्राइब 5 वर यहां पर तो मैं आप यहां पर ट्रीकुल और 10 अーक Teleotype यहां आप झाऊचे सब्सक्राइ सुबंद 25 यहां वरा खुण 17 00.30 हमारी कोवच्छे से पक गई है और जो हमने यह नास्ता बनाई यह भी आप बहुत बढ़िया सी क्रिस्पी हो गया है और कलर भी क्या बढ़िया आया है तो अब हम यहां पर इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे तो नास्ता बनकर तयार है तो इसी तरह से हम दूसरा भी बना खाने में आप इसे बच्चों के टिविन में दीजिए या ब्रेक फास्ट में बनाईए तो उम्मीद करती हूं आपको मेरी आज की रेसिपी जरूर पसंद आई होगी रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को जादा से जादा लाइक शेर करना बिल्कुल ना भूले और बनाई करता है